डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आज की क्लास में। Chapter 4 Determinants में Ex4.6 को कंटिन्यू करते हुए आज हम given system of linear equation को Matrix method से सॉल्व करना सीखेंगे। ठीक है, आवी विधि द्वारा रैखिक समीकरणों का हल कैसे uh, निकाला जाता है आज इसे डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो Ex4.6 में क्वेश्चन नंबर 7 से लेके क्वेश्चन नंबर 15 तक हमें system of linear equation given है और हमें इसका सॉल्यूशन निकालना है बाय यूजिंग Matrix method. ठीक है, और क्वेश्चन नंबर 7 से लेके क्वेश्चन नंबर 10 तक हमें टू वेरिएबल्स में टू इक्वेशन गिवन है। ठीक है, तो मैं आपको पहले यहाँ पे बताऊंगा क्वेश्चन नंबर 11 जिसमें थ्री वेरिएबल्स में थ्री इक्वेशन है, इक्वेशन 1, 2 एंड 3। तो अगर आपको थ्री वेरिएबल्स की इक्वेशन को सॉल्व करना आ जाएगा तो टू वेरिएबल्स वाली इक्वेशन को आप इजीली सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ क्वेश्चन नंबर 11। ठीक है, तो यहाँ पर हमें तीन इक्वेशंस गिवन है, थ्री वेरिएबल्स एक्स वाई जेड में, और हमें इसे सॉल्व करना है बाय यूजिंग Matrix method. ठीक है, आवी विधि से इसे हल करना है। तो सबसे पहले तो हमें इन इक्वेशंस को Matrix फॉर्म में लिखना होगा। ठीक है, तो सबसे पहले लिखेंगे हम कोफिशिएंट Matrix जो एक्स वाई जेड के कोफिशिएंट से बनेगी। ठीक है, तो एक्स का कोफिशिएंट 2, वाई का कोफिशिएंट यहाँ पे 1, जेड का कोफिशिएंट 1। ठीक है, अब सेकंड इक्वेशन में एक्स वाई जेड के कोफिशिएंट, यहाँ पे एक्स का कोफिशिएंट 1 है, वाई का कोफिशिएंट माइनस टू, जेड का कोफिशिएंट माइनस वन। ठीक है, अब इक्वेशन थर्ड, इक्वेशन थर्ड में एक्स का कोफिशिएंट यहाँ पे एक्स वाला टर्म नहीं है तो इट मीन्स यहाँ पे एक्स का कोफिशिएंट 0 होगा। ठीक है, वाई का कोफिशिएंट 3 और जेड का कोफिशिएंट माइनस फाइव। ठीक है, next variable matrix X Y Z equal to, यहाँ पे कांस्टेंट आ जाएंगे 1 3 अपॉन टू नाइन। ठीक है, इसे ए मान लेते हैं, इसे कैपिटल एक्स और इक्वल टू इसे Matrix बी सपोज कर लेंगे। ठीक है, अब जैसे मैंने कल आपको बताया था, क्योंकि यहाँ पे हमें एक्स वाई जेड की वैल्यू निकालनी है, तो एक्स वाई जेड की वैल्यू निकालने का मतलब है हमें यहाँ पे Matrix एक्स निकालना होगा। ठीक है, और Matrix एक्स को निकालने के लिए याद होगा आपको कल हमने दोनों साइड में ए इनवर्स की मल्टीप्लाई की थी।
दोनों साइड में जब ए इनवर्स की मल्टीप्लाई करेंगे तो ए इनवर्स इंटू ए ये आइडेंटिटी Matrix जाएगा और identity matrix into X X, ठीक है, और यहाँ पर जाएगा ए इनवर्स बी, ठीक है। तो यहाँ पे हम डायरेक्ट लिखेंगे x equal to A inverse B, पूरा स्टेप बाय स्टेप शो करने की जरूरत नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो Matrix एक्स को निकालने के लिए यहाँ पे हमें जरूरत पड़ेगी ए इनवर्स की, ठीक है। तो पहले तो यहाँ पे ये चेक कर लेंगे कि ए इनवर्स एग्जिस्ट करता है कि नहीं करता है, ठीक है। और ए इनवर्स एग्जिस्ट करेगा अगर ए नॉन सिंगुलर Matrix है, it means determinant of A की value not equal to zero है। तो सबसे पहले तो यहाँ पे डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकाल लेते हैं। डिटर्मिनेंट ऑफ ए होगा two one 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 minus two minus one zero three minus five, ठीक है। किसी भी रो किसी भी कॉलम के अलोंग इसको एक्सपेंड किया जा सकता है। यहाँ पे मैं इसको फर्स्ट कॉलम के अलोंग एक्सपेंड कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे ये एक जीरो है, ठीक है। कि, किसी भी रो और किसी भी कॉलम के अलोंग आप इसको एक्सपेंड कर सकते हैं, ठीक है। पहले कॉलम के अलोंग कर रहा हूँ तो पहले कॉलम का पहला एलिमेंट टू, ये एलिमेंट जिस रो में है उसे हटा देंगे और जिस कॉलम में उसे हटा देंगे, हमारे पास ये डिटर्मिनेंट बच जाएगी, ठीक है। इनकी क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, minus two into minus five ten, बीच में माइनस आएगा और फिर ये माइनस भी है तो minus minus plus three into one three, ठीक है। फिर माइनस साइन आएगा, प्लस माइनस प्लस, यहाँ इसके लिए माइनस आएगा वन, ये एलिमेंट जिस रो में है जिस कॉलम में है उसे हटा देंगे, हमारे पास यहाँ पे डिटर्मिनेंट बच जाएगी one three one minus five, cross multiply कर दीजिए, one into minus five minus five, ठीक है, और थ्री की इंटू वन से हो जाएगी, बीच में माइनस आएगा माइनस थ्री, फिर आ, क्योंकि ज़ीरो है ना तो मैं इसे लिख इसे इसे नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे सॉल्व, ठीक है। Ten plus three thirteen, thirteen two जब twenty six, minus five minus three minus eight, minus one plus eight plus eight equal to equal to thirty four not equal to zero. Determinant of A not equal to zero है, हेंस ए इनवर्स एग्जिस्ट, क्योंकि ये नॉन सिंगुलर Matrix है, हेंस ए इनवर्स एग्जिस्ट। अब क्योंकि ए इनवर्स एग्जिस्ट कर रहा है तो यहाँ पे हम Matrix एक्स निकाल सकते हैं और इसे जो Matrix एक्स आएगा वो एक्स वाई जेड की जो वैल्यू आएगी वो यूनिक सॉल्यूशन आएगा इसका, ठीक है। तो यहाँ पे कह सकते हैं यूनिक सॉल्यूशन इसका होगा, यूनिक सॉल्यूशन एग्जिस्ट, ठीक है, तो यहाँ पे सिस्टम ऑफ इक्वेशन का यूनिक सॉल्यूशन होगा और इसको सॉल्व करने के लिए आ, हमें यहाँ पे सबसे पहले ए इनवर्स निकालना होगा। ठीक है, और ए इनवर्स होता है adjoint of A upon determinant of A. Determinant of A की वैल्यू हम निकाल चुके हैं थर्टी फोर। ठीक है, अब सबसे पहले इसमें एडजॉइंट ऑफ ए निकाल लेते हैं। तो Matrix ए का एडजॉइंट ऑफ ए निकालने के लिए सबसे पहले तो सारे एलिमेंट्स का कोफैक्टर्स निकालेंगे और फिर कोफैक्टर से कोफैक्टर Matrix बनेगी, कोफैक्टर Matrix का ट्रांसपोज एडजॉइंट ऑफ ए होगा। ठीक है, तो सबसे पहले इनका सबका कोफैक्टर्स निकाल लेते हैं। कोफैक्टर जो होता है वो माइनर्स होते हैं अलॉन्ग विथ साइन। ठीक है, चिन्ह सहित उपसारणिक। तो सबसे पहले यहाँ पे फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम के एलिमेंट का कोफैक्टर निकालते हैं ए वन वन। ठीक है, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, तो ये फर्स्ट रो को हटा देंगे और फर्स्ट कॉलम फर्स्ट कॉलम को भी हटा देंगे, हमारे पास ये डिटर्मिनेंट बचेगी। ठीक है, और यहाँ पे साइन का भी ध्यान रखना है। साइन के लिए यहाँ पे हमें देखना होगा I plus J, one plus one two, even number है, सम संख्या है और सम संख्या के लिए प्लस आएगा। ठीक है, तो ये आएगा five two Z ten plus three equal to thirteen. ठीक है, next first row second column के एलिमेंट का कोफैक्टर, सबसे पहले sign one plus two three, odd number है, ऑड नंबर के लिए साइन आएगा माइनस। ठीक है, अब फर्स्ट रो को हटा देंगे और सेकंड कॉलम को हटा देंगे, हमारे पास ये डिटर्मिनेंट बच जाएगी, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, माइनस फाइव ज़ीरो तो ज़ीरो होगा, ठीक है, इक्वल टू फाइव। ठीक है, next A capital A one three, it means first row third column के एलिमेंट का cofactor, one plus three four होता है, फोर इवन नंबर है, सम संख्या, सम संख्या के लिए प्लस आता है। ठीक है, तो फर्स्ट रो को हटा देंगे और थर्ड कॉलम को हटा देंगे, यहाँ पे ये डिटर्मिनेंट बच जाएगी, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, थ्री वन जा three, zero into minus two zero equal to three. ठीक है, next capital A two one second row first column के एलिमेंट का कोफैक्टर। ठीक है, two plus one three, odd number है, विषम संख्या है और विषम संख्या के लिए यहाँ पे माइनस आएगा। ठीक है, सेकंड रो को हटा देंगे और फर्स्ट कॉलम को हटा देंगे, यहाँ पे ये डिटर्मिनेंट बची, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, one into minus five minus five, three into one, बीच में माइनस आएगा minus three, eight. Next capital A two two second row second column के एलिमेंट का cofactor, two plus two four, four even number है, सम संख्या है, सम संख्या के लिए प्लस आएगा। सेकंड रो को हटा देंगे, सेकंड कॉलम को हटा देंगे, हमारे पास यहाँ पे डिटर्मिनेंट बच जाएगी two zero one minus five, cross multiply कर दो, two into minus five minus ten और जीरो इंटू वन जीरो हो जाएगा, इक्वल टू माइनस टेन।
Next A two three, second row third column के एलिमेंट का cofactor two plus three five, odd number है, विषम संख्या, विषम संख्या के लिए माइनस आएगा, ठीक है। सेकंड रो और थर्ड कॉलम को हटा देंगे, सेकंड रो थर्ड कॉलम को हटा देंगे। यहाँ पे हमारे पास ये डिटरमिनेंट चाहिए two zero one three, three two ज़ा सिक्स, जीरो इंटू वन जीरो होगा, ठीक है, इक्वल टू आएगा minus six. Next A three one, third row first column के एलिमेंट का cofactor three plus one four, even number है, सम संख्या है, इसके लिए पॉजिटिव आएगा। तो यहाँ पे थर्ड रो और फर्स्ट कॉलम को हटा देंगे। यहाँ पे ये डिटरमिनेंट चाहिए, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, one into minus one minus one, पीछे माइनस आएगा और माइनस माइनस प्लस जाएगा, minus two into one minus minus plus two equal to one. Next A three two, third row second column के एलिमेंट का कोफैक्टर, तो third row three plus two five, odd number है, विषम संख्या, विषम संख्या के लिए यहाँ पे माइनस आएगा, ठीक है। थर्ड रो को हटा देंगे और सेकंड कॉलम को हटा देंगे। यहाँ पे हमारे पास डिटर्मिनेंट ये बचेगी two one one minus one, cross multiply कर दो, two into minus one minus two, one into one, बीच में माइनस आएगा minus one three. Last element है थर्ड रो थर्ड कॉलम का एलिमेंट, इसका cofactor three plus three six, six और इवन नंबर है, सम संख्या, सम संख्या के लिए प्लस आएगा। थर्ड रो को हटा देंगे, थर्ड कॉलम को हटा देंगे। हमारे पास यहाँ पे आ, ये डिटर्मिनेंट बचेगी two one one minus two, cross multiply कर दो, माइनस फोर टू टू ज़ा माइनस फोर, बीच में माइनस आएगा, one into one minus one equal to minus five, ठीक है। ये आ गए को फैक्टर्स। अब इससे बनाएंगे Matrix, उसका ट्रांसपोज होगा वो एडजॉइंट ऑफ ए होगा। Hence adjoint of A is equal to, जो भी हमने को फैक्टर्स निकाले हैं, ठीक है, इनकी Matrix बनाते हैं, thirteen five three, second row first column eight, second row second column minus ten, second row third column minus six, third row first column के एलिमेंट का cofactor one, third row second column three, third row third column minus five, ठीक है। तो ये जो को फैक्टर Matrix है इसका ट्रांसपोज ये होता है एडजॉइंट ऑफ ए, तो इसको ट्रांसपोज कर दीजिए, ठीक है। ट्रांसपोज मीन्स परिवर्त, रो और कॉलम को आपस में इंटरचेंज कर देना है, ठीक है। Thirteen five three eight minus ten minus six, ठीक है, रो को कॉलम बना देना है।
वन थ्री माइनस फाइव, ठीक है, ये तो आ गया एडजॉइंट ऑफ ए। तो हेंस हमें क्या निकालना है, A inverse. Hence A inverse is equal to adjoint of A upon determinant of A, और डिटर्मिनेंट ऑफ ए की वैल्यू आई थी, अ, thirty four. Hence A inverse is equal to one upon thirty four, और एडजॉइंट ऑफ ए अभी हमने निकाला है, फर्स्ट रो के elements thirteen eight one, second row के एलिमेंट फाइव माइनस टेन थ्री, और थर्ड रो के element three minus six minus five, ठीक है। तो अब इक्वेशन को सॉल्व करते हैं। Hence x equal to A inverse B, A inverse अभी निकाला हमने वन अपॉन थर्टी फोर, ठीक है, thirteen eight one five minus ten three three minus six minus five into matrix B, matrix B है इसमें one three upon two nine, ठीक है। अब इन दोनों की मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये मल्टीप्लाई आप लोग खुद कर लेंगे या फिर इसको बताना है, वैसे आपने Matrix में सीखा हुआ है, ठीक है, ये आप खुद कर लीजिएगा, वीडियो फिर ज़्यादा लंबी बन जाती है ऐसे में। तो दोनों का प्रोडक्ट ये कॉलम Matrix आ गई है, ठीक है, एक ही कॉलम इसलिए इसे कॉलम Matrix बोलते हैं। और ये Matrix एक्स है, ये हमने जो वेरिएबल Matrix थी एक्स वाई जेड इसको सपोज किया था, है ना। वन अपॉन थर्टी फोर से मल्टीप्लाई कर दो सारे एलिमेंट्स की, thirty four upon thirty four one, seventeen upon thirty four, seventeen one जा सेवनटीन, सेवनटीन टू जा थर्टी फोर, ये हो गया वन अपॉन टू, ठीक है। Minus fifty one upon thirty four, ये दोनों सेवनटीन से है ना, सेवनटीन से ये डिवाइड होंगे, सेवनटीन थ्री जा फिफ्टी वन और सेवनटीन टू जा थर्टी फोर, तो सेवनटीन थ्री जा फिफ्टी वन, सेवनटीन टू जा thirty four, minus three upon two, ठीक है। तो आगे इसका सॉल्यूशन आ चुका है, सॉल्व हो गई इक्वेशन। अब दो Matrix इक्वल है, जब दो Matrix इक्वल होते हैं तो करस्पॉन्डिंग एलिमेंट इक्वल होते हैं। वैसे भी सिंपली यहाँ पे देख के पता चल रहा है x equal to one, कंपैरिजन कर लो दोनों साइड में, ठीक है। Y is equal to one upon two and z is equal to minus three upon two, ठीक है। तो ये इसका सॉल्यूशन आ चुका है। इस तरीके से हम Matrix मेथड से इक्वेशन को, लीनियर इक्वेशन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो बाकी सारे क्वेश्चन आप सभी खुद ट्राई करना, कोई दिक्कत होती है तो पूछ लेना। लास्ट क्वेश्चन नंबर 16 है, ये वर्ड प्रॉब्लम है। The cost of four four kilogram onion, three kilogram wheat and two kilogram rice is rupees sixty. The cost of two kilogram onion, four kilogram wheat and six kilogram rice is rupees ninety. The cost of six kilogram onion, two kilogram wheat and three kilogram rice is rupees seventy. Find the cost of each item per kilogram by matrix method, ठीक है। तो हर आइटम की हमें पर के जी कॉस्ट इसकी बतानी है बाय यूजिंग Matrix मेथड, ठीक है। हिंदी में एक बार क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। चार किलोग्राम प्याज, तीन किलोग्राम गेहूं और दो किलोग्राम चावल का मूल्य साठ रुपये है। दो किलोग्राम प्याज, चार किलोग्राम गेहूं और छः किलोग्राम चावल का मूल्य नब्बे रुपये है और छः किलोग्राम प्याज, दो किलोग्राम गेहूं और तीन किलोग्राम चावल का मूल्य सत्तर रुपये है। आवी विधि द्वारा प्रत्येक का प्रति किलोग्राम मूल्य ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, हर एक आइटम का पर, पर किलोग्राम कॉस्ट निकालनी। तो सपोज कर लेते हैं, let cost of one kilogram onion is equal to rupees x. इसी तरीके से सपोज कर लेंगे cost of one kilogram wheat गेहूं is equal to rupees Y, ठीक है। और राइस, वन किलोग्राम राइस की कॉस्ट सपोज कर लेते हैं रुपीज़ जेड, ठीक है। तीन वेरिएबल्स हैं तो तीन वेरिएबल्स के लिए तीन इक्वेशन बनेगी और तीन इक्वेशन के लिए तीन कंडीशन, ठीक है। तो पहली कंडीशन क्या है, four kilogram onion, three kilogram wheat और टू किलोग्राम राइस की टोटल कॉस्ट है सिक्सटी रुपीज़, ठीक है। तो पर किलोग्राम ओनियन की कॉस्ट हमने यहाँ पे सपोज करी है एक्स, तो फोर किलोग्राम ओनियन की कॉस्ट हो जाएगी फोर एक्स। यहाँ पे लिख दीजिए according to first condition. One kilogram wheat की कॉस्ट हमने सपोज करी है वाई रुपीज़, तो थ्री किलोग्राम वीट की कॉस्ट हो जाएगी प्लस थ्री वाई, और राइस की कॉस्ट हमने सपोज करी है पर के जी जेड रुपीज़, तो टू किलोग्राम राइस की कॉस्ट हो जाएगी प्लस टू जेड, और टोटल कॉस्ट कितनी है, टोटल कॉस्ट है सिक्सटी रुपीज़। ठीक है, एक इक्वेशन तो ये बनी। ठीक है, इसी तरीके से दूसरी कंडीशन और तीसरी कंडीशन को अप्लाई करके बाकी दो इक्वेशन बन जाएगी। दूसरी कंडीशन क्या है, दूसरी कंडीशन है the cost of two kilogram onion two x, four kilogram wheat four y and six kilogram rice plus six Z. तो ये टोटल कॉस्ट कितनी है, नाइन्टी रुपीज़। सेकेंड इक्वेशन। और थर्ड कंडीशन <clears throat> सिक्स किलोग्राम ओनियन की total cost six x rupees, two kilogram wheat की टोटल कॉस्ट हो जाएगी टू वाई रुपीज़ और थ्री किलोग्राम राइस की टोटल कॉस्ट हो जाएगी थ्री जेड, और ये जो टोटल कॉस्ट है वो है हमें गिवन सेवेंटी रुपीज़। तो ये अब तीन इक्वेशन हमें बन चुकी, हमारी बन चुकी है। इसे सॉल्व करेंगे बाय यूजिंग Matrix मेथड, जैसे आपको मैंने क्वेश्चन नंबर इलेवन बताया था। ठीक है, तो ये आप खुद कर लेंगे। बाकी जो सेवन से लेके फिफ्टीन तक के जो क्वेश्चंस हैं उनमें अगर आपको कोई दिक्कत होती है तो आप ज़रूर पूछ लीजिएगा। ठीक है, कल से हम मिसलेनियस एक्सरसाइज शुरू करेंगे और सारे क्वेश्चन नहीं करेंगे, सिर्फ इम्पॉर्टेंट और जो थोड़े से टफ क्वेश्चन होंगे उन्हीं क्वेश्चनों को हम करेंगे। ठीक है, और ये एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई आज। ठीक है।